Hi guys, welcome to ITI teaching. आज बात करने वाले हैं Hacksaw Blade के बारे में। हमने आपको हैंड कटिंग टूल के फर्स्ट लेक्चर में हमने आपको हैक्सा फ्रेम बता दिया था और उसके बारे में डिस्कस कर दिया था। तो आज हम उसी लेक्चर से सेकेंड लेक्चर में बात करेंगे Hacksaw Blade के बारे में। तो चलिए जानते हैं Hacksaw Blade है क्या, उसके बारे में समझते हैं। सर्वप्रथम हम Hacksaw Blade का इंट्रोडक्शन जानेंगे। Hacksaw Blade है क्या? Hacksaw Blade एक प्रकार का स्टील की पत्ती होती है जिसमें भी आकार के शेप में दांते कटे होते हैं। उसके दोनों सिरे पे दो सुराख होते हैं, जिसमें क्या करते हैं, जब हम हेक्साइन करते हैं, जब हेक्सा फ्रेम में जब बांधते हैं तो उन्हीं दो सुराखों के बीच में पिन होल के द्वारा सेंटर में लगा के हम ब्लेड को बांधते हैं और हेक्साइन क्रिया पूरी करते हैं। Hacksaw Blade के द्वारा ही हम क्या करते हैं कि किसी धातु के मटेरियल को क्या करते हैं, दो पार्ट में अलग करते हैं। तो Hacksaw Blade का कार्य क्या है कि जब हम किसी हेक्साइन क्रिया में जब हम मेटल को कटिंग करते हैं तो क्या करते हैं, Hacksaw Blade के द्वारा बांध कर हम हेक्साइन क्रिया पूरी करते हैं। तो मेटल कटिंग करने का कार्य Hacksaw Blade का होता है। हमने आपको हेक्सा फ्रेम के बारे में डिस्कस कर दिया था, वो आपको पूरी अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। तो Hacksaw Blade के बारे में आज हम उसके टाइप्स और उसके ग्रेड और उसके सेटिंग क्या-क्या होते हैं, कई टाइप्स के उसके पॉइंट्स हैं, तो आज हम उसके डिस्कस करेंगे और उसके बारे में विस्तृत जानकारी बताएंगे। चलिए एक एक करके जानते हैं। तो Hacksaw Blade हमने आपको बता दिया, अब उसके समझते हैं आगे मटेरियल के बारे में। क्या होता है मटेरियल, यानी किस मटेरियल का बना होता है उसके बारे में डिस्कस करते हैं। मटेरियल यानी हाई कार्बन स्टील या हाई स्पीड स्टील का बना होता है। ये हाई कार्बन और हाई स्पीड स्टील क्या है इसके बारे में समझते हैं। हाई कार्बन को हम एच सी एस भी बोलते हैं और हाई स्पीड स्टील को एच एच एस बोलते हैं। तो हाई कार्बन ऐसा मटेरियल है जैसे आप जब भी कोई कटिंग मटेरियल का जब प्रयोग करेंगे तो वह मटेरियल जायज़ सी बात है वो टफ होना चाहिए। जिस अगर मान लिया आप हेक्सा ब्लेड से कटिंग कर रहे हैं तो Hacksaw Blade क्या है, एक प्रकार का आप बोल देते हैं, बोल, बोल सकते हैं कि स्टील है। स्टील नहीं, स्टील है, मगर स्टील है वह किससे है, जो मटेरियल काटना है उससे वो टफ है, तब हम कटिंग क्रिया करते हैं। कोई भी कटिंग मटेरियल, जैसे जो भी कटिंग मटेरियल जो काटने वाले धातु होते हैं वो हाई कार्बन या हाई स्पीड स्टील के बनाए जाते हैं। तो इसलिए हाई कार्बन स्पीड स्टील या हाई कार्बन स्पीड के बनाए जाते हैं। आप लोग ना डिस्कस में क्लियर हो गया होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं विवरण क्या है। जैसे आपको एक ब्लेड आपको खरीदना है मार्केट से, परचेज करना है, तो आप क्या कैसे आपको विवरण दे के कैसे खरीद सकते हैं। आप बोलेंगे कि हम तो मार्केट में जाते हैं और मार्केट में जाते समय क्या करते हैं, एक ब्लेड मांगते हैं, हेक्सा ब्लेड हमको चाहिए। वो हमसे कुछ नहीं पूछता है कि हमको एक ब्लेड दे देता है। अगर आप वही चीज़ इंजीनियरिंग ग्रेड में आप अगर जाएंगे तो आपको परचेज करने के लिए उसके विवरण बताने पड़ेंगे कि कितने लेंथ के और कितने चौड़ाई के, कितने मोटाई के और कितने पिच के अनुसार आपको ब्लेड चाहिए और क्या कटिंग करना है, उसके अनुसार आपको ब्लेड के लिए विवरण बताना पड़ेगा। तो स्पेसिफिकेशन यानी कि आपको समझते हैं विवरण के बारे में क्या क्या होता है। जैसे आप लोगों को फॉर एग्जांपल मैं बता दूं, आप लोग देख रहे होंगे 250 यानी into thirteen into zero point six three into one M M. ये क्या है आपके बारे में मैं समझाता हूँ इसको। आप अगर देख रहे होंगे कि 250 यानी 250 एम एम का क्या है लेंथ है, इंटू थर्टीन एम एम ये क्या है आपका चौड़ाई है, और इंटू 0.63 क्या है थिकनेस, ब्लेड की थिकनेस, और ये इंटू पी क्या है आपका पिच है। तो क्या करेंगे, जब आप मार्केट में जाएंगे, मार्केट में जब आपको परचेज करना होगा ब्लेड, तो क्या बोलेंगे 250 एम एम का हमको ब्लेड चाहिए जिसकी चौड़ाई 13 एम एम और इसकी मोटाई 0.63 एम एम होनी चाहिए और इंटू पिच। पिच क्या है इसके बारे में आपको मैं इसी वीडियो में डिस्क्रिप्शन बताऊंगा। देखिए नीचे चल के कि पिच होता क्या है। पिच वो चीज़ होती है जैसे हमके ब्लेड के दांतों की कितनी श्रेणी में बने हो, कितनी पिच की दूरी यानी एक से दांत से दूसरे दांतों के बीच की दूरी कितनी हो, उसे हम पिच कहते हैं। तो इतना क्लियर आपको हो गया होगा विवरण में कि कैसे हम ब्लेड को हम क्या करते हैं। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं, according to use of hacksaw blade of hardness, यानी हार्डनेस के अनुसार कितने प्रकार के ब्लेड होते हैं उसके बारे में समझते हैं। दो प्रकार के होते हैं, ऑल हार्ड ब्लेड और फ्लेक्सिबल टाइप के। कितने प्रकार के होते हैं? दो टाइप के। तो ऑल हार्ड टाइप के जो ब्लेड होते हैं उसमें क्या होता है, उस टाइप के ब्लेड में क्या करते हैं कि पूरी बॉडी को हार्ड और टेम्पर कर देते हैं और पिन होल को सिर्फ क्या करते हैं, सॉफ्ट रखा जाता है। ऑल हार्ड टाइप ब्लेड में क्या बोल रहा है कि इसमें हम क्या करते हैं, पूरी बॉडी को हार्ड और टेम्पर कर देते हैं और पिन होल को ये वाला सिरा से ये वाला सिरा को सॉफ्ट रखते हैं। ये क्यों ऐसा रखते हैं? क्योंकि जब हम Hacksaw Frame में जब हम ब्लेड को बांधते हैं तो उसमें होता क्या है डियर फ्रेंड्स कि जब हम बांधते हैं तो बिलो ब्लेड के और Hacksaw Frame के बीच में तनाव होता है। अगर आप उन होल को हम अगर टाइट करके अगर हार्ड कर देंगे तो ब्लेड हमें टाइट करने के दौरान ही टूट जाता है, इसलिए हम पिन वाले भाग को सॉफ्ट रखते हैं। इसका क्या क्या है ऑल हार्ड ब्लेड का, ये क्या करते हैं, इसके द्वारा सॉलिड मटेरियल की कटिंग करते हैं, मोटे मटेरियल की, और ये ब्लेड ज़्यादा अधिकतर टूट जाते हैं। जब कटिंग क्रिया करते हैं, हक्साइन करते हैं, तो ये ज़्यादा बहुत थोड़ा सा तनाव जब होता है तो ये ब्लेड तुरंत झटके नहीं सह पाते और टूट जाते हैं। तो ऑल हार्ड ब्लेड का एक कार्य है। और इसके बारे में क्या करते हैं, इससे हार्डनेस के बारे में जैसे आपको मैंने बताया कि ऑल हार्ड ब्लेड में क्या करते हैं कि कोई भी कटिंग कर रहे हैं मटेरियल, अगर मटेरियल कर रहे हैं कटिंग तो वह क्या क्या झटके को सहन नहीं कर पाते हैं और जल्दी ये टूट जाते हैं। तो ये ऐसे ब्लेड हम कम प्रयोग में लाते हैं।
अब चलते हैं नेक्स्ट है फ्लेक्सिबल टाइप के ब्लेड में। फ्लेक्सिबल मतलब होता है क्या कि लचीलापन। लचीलापन शब्द से ही पता चल रहा है, टेक्निकल में कुछ ऐसे मैंने आपको बताया था शब्द हैं जिसके शब्द से पता चल जाता है कि वह क्या, किस शब्द का कहाँ पे इस्तेमाल है। फ्लेक्सिबल मतलब लचीला, यानी ऐसे ब्लेड जो कि क्या करते हैं, इसके तिथ वाले भाग ही क्या करते हैं, हार्ड और टेम्पर करते हैं और पूरी बॉडी को क्या करते हैं, सॉफ्ट और मुलायम रखते हैं। बोल रहा है ये तिथ वाला जो भाग है इसको क्या करते हैं, हार्ड और टेम्पर करते हैं। क्यों करते हैं हार्ड और टेम्पर? हार्ड और टेम्पर इसलिए करते हैं जब अगर तिथ वाले भाग और हार्ड और टेम्पर रहेगा तभी तो मटेरियल को काटेगा। मैंने आपको बताया था अभी कि जब हम किसी मटेरियल को काटना है तो क्या करेंगे, उससे हम हार्ड रखेंगे। जिस मटेरियल को काटना है उसकी हार्डनेस से जो कटिंग करने वाला मटेरियल है वो मटेरियल हार्ड रहेगा, तभी तो उस मटेरियल को काट सकता है। सपोर्ट that आप अगर समझिए, अगर आपको क्या करना है, एक छुरी यानी नाइफ का प्रयोग करना है तो आप नाइफ का प्रयोग करते हैं तो क्या करते हैं कि उससे सॉफ्ट मटेरियल को काटते हैं तभी ना काटते हैं उसे। तो यही समझने का कारण है। चलिए, तो अब मैं आपको बता दिया कि इसका कार्य क्या है, फ्लेक्सिबल टाइप के ब्लेड का कार्य क्या है। ऐसे मटेरियल को क्या करते हैं, ये ज़्यादातर प्रयोग आते हैं। इसमें क्या करते हैं, जब कटिंग क्रिया के दौरान जब हम हेक्साइन करते हैं तो हेक्साइन में होता क्या है कि कभी-कभी हमको हेक्साइन करते समय ब्लेड के बीच में तनाव आ जाता है और झटके भी लग जाते हैं, तो उसमें ब्लेड टूटने के कम चांस होते हैं। तो इस टाइप के ब्लेड ज़्यादा प्रयोग में आते हैं, फ्लेक्सिबल टाइप के। तो आशा करते हैं ये दोनों चीज़ आपको डिस्कस में क्लियर हो गई होंगी कि हार्डनेस के अनुसार कैसे ब्लेड होते हैं, ऑल हार्ड ब्लेड और फ्लेक्सिबल टाइप के दोनों में डिस्क्रिप्शन में आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं ग्रेड के अनुसार। ग्रेड क्या होता है? ग्रेड क्या होता है कि व्हाट इज ग्रेड, ग्रेड से क्या समझते हैं आप? तो ग्रेड से समझने का आपका डिफिनेशन ये है कि ग्रेड यानी कि हेक्सा ब्लेड के श्रेणी यानी तिथ के श्रेणी में जिस श्रेणी में तिथ कटे हैं उसे हम ग्रेड कहते हैं। यानी हेक्सा ब्लेड के तिथ पर जिस श्रेणी में दांते कटे हैं उसे हम ग्रेड कहते हैं। वो श्रेणी क्या है आपको हम बता रहे हैं एक एक करके। चार श्रेणियाँ होती हैं उनकी, चार ग्रेड में होते हैं, जैसे कोर्स ग्रेड और मीडियम ग्रेड और फाइन ग्रेड और वेरी फाइन ग्रेड, ये चार ग्रेड में बटे होते हैं। तो इस चारों ग्रेड के बारे में हम एक एक करके डिस्कस कर रहे हैं। अब चलते हैं कोर्स ग्रेड के बारे में समझते हैं। कोर्स ग्रेड का क्या मतलब है? कोर्स का मतलब होता है आपका खुदरा। इस ग्रेड वाले ब्लेड में क्या करते हैं, चौदह तीथ यानी कि फोर्टीन तीथ पर इंच में कटे होते हैं और जिसकी पिच क्या होती है, 1.8 mm होती है। ऐसे ग्रेड वाले में क्या करते हैं, सॉलिड मटेरियल काटने के लिए, जैसे पीतल, तांबा, एल्युमिनियम इत्यादि काटने के लिए हम क्या करते हैं, कोर्स ग्रेड का प्रयोग करते हैं। ये टीपीआई का मतलब हो गया आपका तीथ पर इंच, इसका फुल फार्म ए होगा। तो यानी कि क्या होगा कोर्स में, एक कई दफ़े क्वेश्चन में बहुत एक ग्रेड से क्वेश्चन बनते हैं, तो इस क्वेश्चन इस जो है इस टॉपिक को बहुत आप लोग बारीकी से समझिए। ग्रेड का मतलब क्या होता है कि ग्रेड वो चीज़ होता है जैसे कि कोर्स ग्रेड में चौदह तीथ पर इंच में कटे होते हैं, ब्लेड में एक इंच में चौदह तीथ कटे होते हैं, ऐसे समझ लीजिए। और 1.8 mm तक के क्या होते हैं, पिच होते हैं। What is pitch? Pitch क्या है, मैं पिच आपको बताता हूँ। यानी कि एक दांते से दूसरे दांतों के बीच की जो दूरी होती है उसे हम पिच कहते हैं। और इसके द्वारा कौन सा मटेरियल काटा जाता है, मैंने आपको बताया, पीतल, तांबा, एल्युमिनियम, जो सॉफ्ट टाइप के मटेरियल हैं उसको काटने के लिए हम प्रयोग करते हैं कोर्स ग्रेड का। चलिए अब नेक्स्ट समझते हैं, आप लोग को कोर्स ग्रेड क्लियर हो गया होगा। मीडियम समझते हैं, मीडियम ग्रेड क्या है इसके बारे में समझते हैं। इस वाले ग्रेड में क्या करते हैं, 18 तीथ यानी 18 तीथ पर इंच में कटे होते हैं। इसके जो पिच होते हैं 1.4 mm में होते हैं। एक दांते से दूसरे दांतों की जो दूरी होती है 1.4 mm की होती है। इस वाले ब्लेड को क्या करते हैं, माइल्ड स्टील या कास्ट आयरन की कटिंग करने के लिए हम प्रयोग करते हैं। मीडियम कार्बन में क्या करते हैं, मीडियम ग्रेड में यानी क्या करते हैं, माइल्ड स्टील या कास्ट आयरन की कटिंग करने के लिए हम इसका प्रयोग करते हैं। ये चीज़ यहाँ से क्लियर हो गई। अब चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं वेरी फाइन। वेरी फाइन का क्या कार्य है, इस वेरी फाइन ग्रेड में क्या होते हैं, 24 TPI यानी एक mm यानी 24 TPI यानी 24 दांते जो होते हैं कटे होते हैं वेरी फाइन में आपके। और इसमें क्या होते हैं, एक एम एम तीत के क्या होते हैं, एक एम एम पिच में जो दांते कटे होते हैं। ये फाइन ग्रेड में, फाइन ग्रेड में की बात बात कर रहे हैं। इसमें क्या करते हैं, इसमें कौन सा मटेरियल काटने के लिए करते हैं, मीडियम कार्बन स्टील काटने के लिए प्रयोग करते हैं, जो उससे टफ हो, यानी कि जो मीडियम से आप ग्रेड से नहीं काट पाएंगे उससे हम क्या करेंगे, फाइन ग्रेड का ब्लेड प्रयोग करके हम काटेंगे, यानी उससे टफ के लिए। तो आशा करते हैं तीनों चीज़ें आप लोग को क्लियर हो गई होगी। अब चलते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट में आपको बता रहा है very fine, very fine blade का प्रयोग हम कहाँ करते हैं। इसमें क्या होता है, थर्टी टू TPI यानी जीरो पॉइंट एट एम एम की क्या होती है, पिच होती है, यानी बत्तीस तिथ के जो ब्लेड होते हैं उसमें, इसमें क्या होता है, एक इंच में बत्तीस तिथ कटे होते हैं, एक इंच की दूरी में बत्तीस तिथ कटे होते हैं। ये बहुत ही क्या होना है, बारीक, जैसे आपको क्या करना है, स्टील काटना है, सीट काटना है, ट्यूब स्टील काटना है, यानी कि जो बहुत ज़्यादा टफ मटेरियल है उसको काटने के लिए हम वेरी फाइन ब्लेड का प्रयोग करते हैं। तो आशा करते हैं कि आप लोग को इतना क्लियर हो गया होगा, अच्छे से हमने आपको समझा पाए होंगे। और एक चीज़ और, ब्लेड के बारे में हम क्या करते हैं, अकॉर्डिंग टू साइज हम क्या करते हैं कि दोनों होल के सेंटर के बीच की दूरी से हम क्या करते हैं, ब्लेड, ब्लेड का हम साइज निकालते हैं। मैंने आपको बता दिया लेंथ ऑफ ब्लेड, यानी कि इसके जो साइज होते हैं ये इसी दोनों होल के सेंटर के बीच की दूरी से हम इसका क्या करते हैं, साइज को ज्ञात करते हैं। ये साइज प्रायः 250 से 300 एम एम तक पाए जाते हैं। इसी दोनों होल के सेंटर से इसकी हम दूरी से ज्ञात करके हम साइज का ब्लेड को चूज करते हैं। चलिए नेक्स्ट समझते हैं आप टाइप्स ऑफ सेटिंग, तिथ की सेटिंग। सेटिंग क्या है इसके बारे में समझते हैं। सेटिंग वह चीज़ है जैसे आप हम हेक्साइन करते हैं, जब हम हेक्साइन करते हैं ब्लेड से तो होता क्या है कि अगर हमारे ब्लेड में तिथ की सेटिंग नहीं है तो क्या करेगा, ब्लेड की कटिंग अच्छी नहीं होगी। ब्लेड क्या करेगा कि जब हम कटिंग क्रिया करते हैं तो ब्लेड अपने तिथ के अनुसार, अपने तिथ के अनुसार चौड़ाई से अधिक कटिंग नहीं कर पाएगा। जो कटिंग, जो कट होगा वो कट क्या होगा, अच्छा नहीं बनेगा और कटिंग क्रिया को हम आसानी से कटिंग नहीं कर सकते हैं। होता क्या है, जब हम तिथ की सेटिंग नहीं कर पाते हैं तो तिथ की सेटिंग जब ब्लेड में नहीं होता है तो क्या करते हैं कि ब्लेड में जब हम जाब और मटेरियल, जो मटेरियल है, जो जाब है, और जब हम HACKSAW BLADE और जब हेक्साइन करते हैं तो उस समय होता क्या है, ज़्यादा फ्रिक्शन यानी घर्षण होता है और घर्षण के दौरान क्या होता है, ब्लेड गर्म हो जाते हैं और जल्दी टूट जाते हैं। तो जो सेटिंग है उस सेटिंग का वहाँ पे महत्वपूर्ण कार्य है। तो चलिए हम समझते हैं कितने टाइप के सेटिंग होते हैं उसके बारे में समझते हैं। तीन टाइप के सेटिंग होते हैं, स्टैंडर्ड या रेगुलर अल्टरनेट सेटिंग, दूसरा आपका होता है डबल अल्टरनेट सेटिंग और तीसरा होता है जिग जैग सेटिंग। तो मैं एक एक करके समझाता हूं आपको। स्टैंडर्ड या रेगुलर अल्टरनेट सेटिंग में क्या होता है। स्टैंडर्ड या रेगुलर अल्टरनेट सेटिंग में होता क्या है कि ये जो दांते होते हैं आप लोग देख रहे होते हैं, ये जो दांते होते हैं, सेटिंग, सेटिंग की बात बता रहे हैं, जो दांते होते हैं हमारे, आप लोग देखते हैं कि ये दांते, एक दांता आपका लेफ्ट, एक दांता राइट, एक दांता लेफ्ट, एक दांता राइट, यानी कि एक दांते दाएँ बाएँ करके हम क्या करते हैं, सेटिंग करते हैं। यही आपका सेटिंग है। इस सेटिंग से क्या लाभ है मैंने आपको बता दिया कि सेटिंग का लाभ ये है कि जब हम कटिंग क्रिया करते हैं तो कटिंग क्रिया में हमको जब जाब और मेटल के बीच जो हमारा फ्रिक्शन होता है उस फ्रिक्शन को कम करने के लिए मटेरियल को आसानी से काट सकते हैं और मटेरियल को क्या करते हैं, और ब्लेड की अगर सेटिंग नहीं है तो अपने तिथ के अनुसार क्या करता है, कटिंग जो है अपने चौड़ाई से अधिक नहीं काट पाएगा। अगर हम अगर सेटिंग नहीं करते ब्लेड को, अगर हम सीधे अगर एक ही दांते में तो कटिंग क्रिया नहीं करेगा। तो आपका क्या करते हैं, क्वेश्चन यहाँ से आपका बनता है कि स्टैंडर्ड या रेगुलर अल्टरनेट सेटिंग में क्या होता है, एक दांता लेफ्ट एक दांता राइट, एक दांता लेफ्ट दांता राइट, क्या होता है लेफ्ट और राइट, दो पोजीशन में ये दांते कटे होते हैं। अब नेक्स्ट चलते हैं डबल अल्टरनेट सेटिंग में समझते हैं क्या है। डबल अल्टरनेट में क्या होता है, सेम सेम ही होता है। होता क्या है कि दो दांते क्या होते हैं आपके लेफ्ट होते हैं और दो दांते राइट होते हैं। सपोर्ट that समझिए, ये आपके क्या हो गए, तिथ हो गया, और यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे भी तिथ हो गया। तो हुआ क्या, जो तिथ की मैं आपको पोजीशन बता रहा हूँ, आप लोग चित्र के माध्यम से भी देख रहे होंगे सेटिंग के बारे में, आपको समझ में आ रहा होगा। तो इसमें क्या होता है कि दो दा, दांते आपके को होते हैं लेफ्ट में पोजीशन में होते हैं और दूसरा होता है राइट पोजीशन में होता है। तो आप लोग को क्लियर हो गया होगा डबल अल्टरनेट सेटिंग में। हम नेक्स्ट चलते हैं zig zag setting. Zig zag मतलब होता क्या है, टेढ़ा मेढ़ा। शब्द से पता चल रहा है कि टेढ़ा मेढ़ा, टेढ़ा मेढ़ा। इसमें क्या होता है कि तीन या चार दांते एक ही पोजीशन में कटे होते हैं, या तो लेफ्ट में है या तो राइट में इसमें कटे होते हैं। इसमें क्या होता है कि जैसे आपको बता दूं, देख रहे हैं, इसमें क्या होता है, एक दांतों के बीच में एक लहर सी बन जाती है, लहर सी बन जाती है। और क्या होता है, इससे कटिंग क्रिया बहुत आसान होती है। यह प्रयोग हम कहाँ करते हैं मैं आपको बता दूं, इसका प्रयोग भी बता दूं। स्टैंडर्ड रेगुलर अल्टरनेट की सेटिंग क्या करते हैं, जहाँ पे साधारण मटेरियल काटने हैं वहाँ पे प्रयोग करते हैं। डबल अल्टरनेट का प्रयोग वहाँ करते हैं जहाँ पे मीडियम कार्बन स्टील काटनी हो वहाँ पे प्रयोग करते हैं। और जिग जैग सेटिंग का प्रयोग हम कहाँ करते हैं, जहाँ पे ज़्यादा फाइन चीज़ें, मैंने आपको बताया सिट मेटल ट्यूब जैसी चीज़ों को काटने के लिए हम क्या करते हैं, जिग जैग सेटिंग का प्रयोग करते हैं। तो इसमें क्या होता है, आप लोग चित्र के माध्यम से देख रहे होंगे जिग जैग सेटिंग में। जिग जैग सेटिंग में मैं आपको बताया कि लहर हो जाती है दांतों में। क्या होता है, एक तरफा ऐसे तीन से चार दांते आपका लेफ्ट और तीन से चार दांते राइट में कटे होते हैं।
तो आशा करते हैं आप लोग को ये पूरी चीज़ आपको डिस्कस में क्लियर हो गई होगी, Hacksaw Blade, मटेरियल और स्पेसिफिकेशन यानी विवरण और अकॉर्डिंग टू हार्डनेस यानी ब्लेड की हार्डनेस क्या होती है उसके बारे में हमने आपको डिस्कस कर दिया। और ग्रेड के बारे में, व्हाट इज ग्रेड, ग्रेड के बारे में हमने आपको अच्छे से बताया है। और आपको टाइप्स ऑफ सेटिंग, सेटिंग के बारे में हमने आपको डिक्लेयर करके बता दिया कि कैसे सेटिंग होता है, सेटिंग का क्या महत्व है, कैसे हम ब्लेड में जब सेटिंग कर किया रहा था हमको क्या एडवांटेज है और क्या डिसएडवांटेज है, दोनों मैंने आपको क्लियर कर दिया था। तो फ्रेंड आपको नेक्स्ट लेक्चर में हम ऐसे आपको वीडियो लाते रहेंगे। तो पहली बार हमारे चैनल पे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि जैसे ही हम आपको वीडियो अपलोड करें आपका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। तो आज के लिए इतना ही, थैंक्स फॉर वॉचिंग।